नमस्कार, मेरा नाम संगीता चक्रवर्ती है और मैं एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हूँ। मैं पश्चिम बंगाल के बंगाल में मानव अधिकार के लिए काम करती हूँ। मैं पूरा न्यूट्रली आज तक काम कर चुका हूँ, कोई भी पार्टी के लिए कभी भी कोई आवाज नहीं उठाए हूँ, लेकिन आज मुझे सच्चाई आप लोगों का सामने लाना होगा, क्योंकि मेरा जान का ऊपर अभी बहुत बड़ा खतरा बन चुका है ममता बनर्जी खुद, क्योंकि इतना दिन से मैं जो करके आ चुकी हूँ, मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, अगर आप लोग ममता दीदी को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि वो मोदी का विरोध करते हैं, बहुत बढ़िया बात है, वो लीडर है, मोदी जी का विरोध करते हैं, सेंट्रल का विरोध करना एकदम राज्य का एकदम सही चीज है, तरीका भी है, लेकिन एक चीज आप ममता बनर्जी के बारे में जानते भी नहीं हो, वो मैं आज आपको खुलासा करना चाहती हूँ, क्योंकि पश्चिम बंगाल में अभी हिंसा, राजनीतिक हिंसा में विद इन वन ईयर में 120 का ऊपर बीजेपी कार्यकर्ता का मर्डर हो चुका है। मैं उसके लिए भी लड़ाई लड़, लड़ रही हूँ। मैं पश्चिम बंगाल में साढ़े सात हजार का ऊपर आम आदमियों का ऊपर जो हत्या हुआ है, अत्याचार हुआ है, उसका घर नहीं मिला, पानी नहीं मिला, उसका ऊपर भी कंप्लेन कर चुका हूँ और पुलिस का बारे में भी एफआईआर कर चुका हूँ। मैं डीजी का, एसपी का, डीएम का, हर मतलब जिला का हर अधिकारी जो यहाँ पे पश्चिम बंगाल में भरपाई एकदम जालियाती के साथ जुड़ा हुआ है, उसका खिलाफ पूरा कंप्लेन कर चुका हूँ। अभी कुछ दिनों से, विद इन पंद्रह दिन से मेरा ऊपर जानलेवा हमला हुआ था, वो भी एफआईआर नहीं किया है ममता बनर्जी ने, क्योंकि ममता बनर्जी को सिर्फ सत्ता से प्यार है और कुछ नहीं है। बाकी उनका सिर्फ एक ही चीज है, अगर आप टीएमसी बनो, वो भी तालिबानी प्रोसेस में, अगर आप टीएमसी नहीं बनते हो तो आपका घर का सामने टीएमसी कैडर लोग बम और बंदूक लेके घूमता है। पश्चिम बंगाल में अभी बम बंदूक में भर चुका है, हर घर में टीएमसी का नेता लोगों का अगर घर में खोजेंगे तो आपको बम बंदूक दिखाई देगा, क्योंकि अगर आप टीएमसी नहीं बनोगे तो आपको हत्या कर दिया जाएगा, नहीं तो आपको फॉल्स कंप्लेंट डाल के आपको जेल का सिलाखों में अंदर आपको किया जाएगा। यहाँ का पुलिस बन चुका है माओवादी, क्योंकि पुलिस का हाथ में अभी इतना पावर दे दिया है ममता दीदी ने, क्योंकि ये पुलिस का काम है तोलाबाजी करना और उसका सिर्फ पैसा, मतलब अभी पश्चिम बंगाल में पुलिस लोगों के पास करोड़ों करोड़ों का फंड हो चुका है। ये, ये आवाज मैंने जब उठाया था नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन में, तब मेरा खिलाफ एक एफआईआर हुआ था, उसका बारे में भी तब मैंने चैलेंज लिया था। अभी मेरा खिलाफ तीन ठो एफआईआर दर्ज कर दिया है। पश्चिम बंगाल का हमारा घर का नजदीक पुलिस सुपर भास्कर जी ने, क्योंकि उनको ऑर्डर दिया गया है किसी भी तरह संगीता चक्रवर्ती को जेल का अंदर भरो। अभी देखो पश्चिम बंगाल में संगीता चक्रवर्ती का जेल में भरो, ये ममता दीदी ने क्यों कहा? क्योंकि उनका बारे में हर चीज का एविडेंस मैंने नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को दिया, मैं किसी और, और संस्था को नहीं दिया हूं, क्योंकि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन एक ऐसा जगह है जहां निरपेक्ष तदंत होता है और मैं वही जगह पे डाली हूं। आप लोगों को अगर ये साढ़े सात हजार का कंप्लेंट का जानना है तो आप लोग पहुंच जाइए, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ममता दीदी का कितना बड़ा तानाशाही चल रहा है ये पश्चिम बंगाल में। और सेकंड थिंग सुनिए, मेरा घर का सामने टीएमसी गुंडा लोगों को खड़ा कर दिया गया है, क्योंकि वो मेरा घर में अटैक करना चाहते हैं, मुझे मरना चाहते हैं। कभी भी अगर मैं मर भी जाऊंगी तो एफआईआर सिर्फ ममता दीदी के नाम पे ही होना चाहिए, क्योंकि पश्चिम बंगाल में एक ही गुंडा है, उसका नाम है ममता बनर्जी, और उसका जितना सारा पुलिस है वो सब अभी तोलाबाज, चीटिंगबाज, जो चोर, सब कुछ, मेरुदंड कुछ नहीं है इन लोगों का। मैं आपको बताना चाहूंगी कि देखिए, हर सुबह भास्कर बनर्जी जो बर्धमान का प्रमोटेड आईपीएस ऑफिसर, वो हर सुबह होता है और 41 का नोटिस मेरा घर का सामने लगा के चला जाता है पुलिस देके, क्योंकि उसका काम ही हो गया है कि किसी भी तरह संगीता चक्रवर्ती को जेल का अंदर करो, क्योंकि वो ममता बनर्जी के खिलाफ आवाज उठा रही है। अभी दीदी उसका नौटंकी पूरा खत्म हो चुका है। वो जितना भी पैदल चलता है, जितना भी फालतू बकता है, उसका बारे में सबको पता चल गया है। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, जो आप लोग इतना बड़ा बड़ा एक्टिविस्ट हो, आप लोगों को पता होना चाहिए कि पश्चिम बंगाल में अगर आप रोहिंग्या हो तो आपको घर मिलेगा, पानी मिलेगा, जगह मिलेगा। लेकिन अगर आप टीएमसी का खिलाफ हो, टीएमसी के बारे में कुछ भी कुछ भी बताओगे तो आपको जेल का सिलोका का अंदर रखा जाएगा। मैं अगर कुछ भी होता है मेरा और मेरा फैमिली के साथ, इससे पहले भी मैं बताया था कि ममता बनर्जी पूरा रेस्पॉन्सिबल है, उसका पुलिस ऑफिसर रेस्पॉन्सिबल है, और मैं पूरा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को भी ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों ने मुझे मेरा कमीशन का सामने जो जो कंप्लेंट रखा हुआ, मेरा मरने के बाद सबका ऊपर तदंत होना चाहिए और सबका ऊपर सीबीआई जांच होना चाहिए, क्योंकि ये ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल के लिए नहीं, सारा भारतवर्ष के लिए खतरा है। ये ये पश्चिम बंगाल नहीं, ये पश्चिम बांग्लादेश से भी कठिन जाएगा, खतरनाक जगह बना दिया है। मैं चाहती हूँ ममता बनर्जी का ऊपर सीबीआई इन्वेस्टिगेशन हो। अगर मेरा और मेरा फैमिली का ऊपर कुछ भी कुछ भी अगर प्रॉब्लम आ, आते हैं तो धन्यवाद। और मैं चाहूंगी जितना सारा एक्टिविस्ट है सारा देश में, आप लोग जाइए नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन में, मेरा जितना सारा साढ़े सात हजार का ऊपर कंप्लेन खोल के देखिए, उसमें आप लोगों को प्रूफ मिल जाएगा कि पुलिस और प्रशासन यहाँ का कितना बड़ा कानून तोड़ के रखा है और खुद माओवादी बन चुका है सिर्फ ममता बनर्जी को बिठाने के लिए। पुलिस और प्रशासन का ऊपर हमारा कोई भी आस्था नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मानव अधिकार कर्मी का ऊपर भी हर रोज झूठा कंप्लेन लगाया जाता है। तो आम आदमियों का ऊपर क्या हो सकता है, आप लोगों को सोचने के लिए मैं मजबूर करना चाहती हूँ। धन्यवाद। और मेरा इस वीडियो को इतना वायरल करे कि ममता बनर्जी का नकाब पूरा खोल जाए, उस उसका सच पूरा सामने आ चुका आते हैं, आना चाहिए सबका सामने। वो जितना सादा सफेद साड़ी पहनती है उतना ही गंदी है, उतना ही घटिया है। उसका बारे में जितना कम बताए उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि आप लोगों ने उनको जो आज सीएम बना के जो गलत हमने किए हैं उसका भुगत जब हम लोग भुगत रहे हैं, आप लोगों को भी जानना चाहिए कि क्या हो रहा है पश्चिम बंगाल में आम आदमियों के साथ। यहाँ पे हर रोज गोली से, ओपन बंदूक से, मशीन गन से गोली करके उड़ाया जाता है, लेकिन आप लोग कोई आवाज नहीं उठाते हो। मोदी जी का खिलाफ बोलने वाले लोग अच्छा हो जाते हैं और जब भी कोई ममता बनर्जी का खिलाफ बोलता है तो देशद्रोही हो जाता है। धन्यवाद। मेरा इस वीडियो को जितना हो सके वायरल कीजिए।